हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग लेकर आए हैं NOMENCLATURE टॉपिक जो मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ एलेवेंथ क्लास के लिए। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो ध्यान से यहाँ पे नाम से स्पष्ट है, NOMENCLATURE का मतलब क्या होता है, नामकरण। मतलब हम लोग किसी कंपाउंड को, मतलब ऑर्गेनिक कंपाउंड में क्या करेंगे, नाम देंगे, ठीक है। तो उसमें हम सबसे पहले बात करेंगे कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्या, कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होता है, व्हाट इज ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। हम सबसे पहले बात करेंगे कि व्हाट इज ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। देखिए ध्यान से यहाँ पे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स इसको बोलते हैं हम लोग hydrocarbon and its derivatives. Hydrocarbon and its derivative are called organic compounds. अब देखिए ध्यान से यहाँ पे हम लोग ये बात करेंगे व्हाट हाइड्रोकार्बन क्या होता है, व्हाट इज हाइड्रोकार्बन, ठीक है। मैं फिर इसके बाद इसको समझाऊंगा। Hydrocarbon and its derivative, derivative का मतलब क्या होता है कि हाइड्रोकार्बन से बना हुआ जो कंपाउंड होगा, हाइड्रोकार्बन से बना हुआ जो कंपाउंड होगा उसको क्या बोलते हैं हम लोग, इट्स डेरिवेटिव, मतलब हाइड्रोकार्बन का डेरिवेटिव। तो हम लोग सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि व्हाट इज हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन क्या होता है। तो देखिए ध्यान से यहाँ पे हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन नाम से स्पष्ट है कि एक ऐसा कंपाउंड जिसमें हाइड्रोजन एंड कार्बन हो, सिर्फ ओनली कार्बन एंड हाइड्रोजन, इसे क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोकार्बन। मतलब the compound, the compound having only carbon and hydrogen, the compound having only carbon and hydrogen, तो क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोकार्बन। फॉर एग्जांपल लेते हैं, एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग यहाँ पे सी एच फोर, आप लोग टेंथ क्लास में पढ़े होंगे मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन। तो ये क्या है, सी एच फोर, ये क्या है, मीथेन। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोकार्बन। क्यों? क्योंकि इसमें सिर्फ कार्बन एंड हाइड्रोजन ही है ओनली, इसलिए इसको क्या बोलेंगे हम लोग, हाइड्रोकार्बन। और एग्जांपल लेते हैं, मान लो यहाँ पे C H two double bond C H two, तो यहाँ भी कार्बन है और यहाँ भी क्या है, एच है, मतलब कार्बन और एच ही है, इसे क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोकार्बन। ठीक है, C H three C triple bond C H, यहाँ भी सिर्फ क्या है, कार्बन एंड हाइड्रोजन, इस, इसलिए इसको क्या बोलेंगे हम लोग, हाइड्रोकार्बन। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे, ये तो हो गया हाइड्रोकार्बन। अब यहाँ पे क्या बोला कि हाइड्रोकार्बन एंड इट्स डेरिवेटिव, तो डेरिवेटिव का मतलब क्या हुआ कि हाइड्रोकार्बन से जो बना हुआ कंपाउंड होगा उसको क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोकार्बन का डेरिवेटिव। ठीक है ना, मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव। ठीक है, हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव मतलब हाइड्रोकार्बन से बना हुआ जो कंपाउंड उसको क्या बोलते हैं हम लोग, hydrocarbon derivative. For example C H three C L, ये क्या है, हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव, क्योंकि ये हाइड्रोकार्बन से बना हुआ है। C H three O H, ये सब क्या होगा, हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव। ठीक है ना, ये सब क्या कहलाएगा, हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव, क्योंकि ये सब क्या है, हाइड्रोकार्बन से बना हुआ कंपाउंड है, इसलिए इसका नाम क्या पड़ेगा, हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव। ठीक है ना, ये सब जो लगा है यहाँ पे जो लगा हुआ है ये सब क्या है आपका फंक्शनल ग्रुप है, मैं आगे बताऊंगा इसके बारे में। तो अभी बस मुझे इतना ही समझना है कि हाइड्रोकार्बन क्या होता है और हाइड्रोकार्बन का डेरिवेटिव क्या होता है। तो हाइड्रोकार्बन क्या हुआ कि एक ऐसा कंपाउंड जिसमें कार्बन एंड हाइड्रोजन दोनों प्रेजेंट हो, उसे क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोकार्बन। और उसका डेरिवेटिव मतलब हाइड्रोकार्बन कंपाउंड से जो बना हुआ कंपाउंड होगा उसको क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव। ठीक है, यहाँ तक। तो इसी दोनों को मिला के हम लोग क्या बोल देते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। तो क्या होता है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, एक ऐसा hydrocarbon and its derivative is known as organic compounds. Hydrocarbon and its derivative, hydrocarbon और उसका डेरिवेटिव क्या बोलते हैं हम लोग, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बोलते हैं। क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत है यहाँ तक? ठीक है। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं कि हाइड्रोकार्बन कितने तरह के होते हैं। तो देखिए ध्यान से यहाँ पे हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन तो समझ गए कि हाइड्रोकार्बन क्या होता है, कि ऐसा कंपाउंड जिसमें कार्बन एंड हाइड्रोजन हो सिर्फ, उसे क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोकार्बन। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे हाइड्रोकार्बन दो तरह के होते हैं, एक को बोलते हैं हम लोग क्या, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। क्या बोलते हैं हम? सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। दूसरे क्या बोलते हैं हम लोग? अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन दो तरह के होते हैं, एक होता है सैचुरेटेड, एक क्या होता है? अनसैचुरेटेड। तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन क्या होता है, सुनिएगा ध्यान से। यहाँ पे एक ऐसा हाइड्रोकार्बन जिसमें सिर्फ और सिर्फ कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड हो। क्या हो? कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। क्लियर है यहाँ तक? मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा? अल्केन। आप लोग पढ़े होंगे अल्केन, अल्केन का नाम सुने हैं। इसका जनरल फॉर्मूला क्या होता है? General formula C N H two N, C N H two N plus two, ठीक है ना। इसे क्या बोलते हैं हम लोग? अल्केन, मतलब सैचुरेटेड कंपाउंड, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। कोई दिक्कत है यहाँ तक? अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन क्या होता है? एक ऐसा हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड हो and carbon carbon triple bond हो, ठीक है ना। मैंने क्या बोला? Carbon carbon double bond and carbon carbon triple, मतलब कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होना चाहिए और कार्बन और कार्बन के बीच में क्या होना चाहिए? ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए। उसको क्या बोलते हैं हम लोग? अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। देखिए ध्यान से यहाँ पे carbon carbon double bond and carbon carbon triple bond, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। कोई दिक्कत है यहाँ तक? अब देखिए ध्यान से यहाँ पे अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ठीक है ना। देखिए ध्यान से यहाँ पे अगर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होगा तो उसको बोलते हैं हम लोग क्या? अल्कीन। क्या बोलते हैं हम उसको? अल्कीन। एक अल्कीन होता है, दूसरा क्या होता है? अल्काइन। क्या होता है? अल्काइन। अल्कीन का जनरल फॉर्मूला क्या होता है? General formula C N H two N. Alkyne का क्या होता है? C N H two N minus two, ठीक है ना। तो जो अल्कीन है इसका जनरल फॉर्मूला क्या होता है? C N H two N. इसमें क्या होगा? कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होगा और इसमें क्या होगा? कार्बन और कार्बन के बीच में क्या होगा? ट्रिपल बॉन्ड होगा। उसको क्या बोलते हैं हम लोग? अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। कोई दिक्कत है यहाँ तक? तो हाइड्रोकार्बन दो तरह के हुए, एक हुआ सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, दूसरा क्या हुआ? अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। कोई दिक्कत है यहाँ तक? सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में क्या होगा? कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड होगा। अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में क्या होगा? Carbon carbon double bond and carbon carbon triple bond होगा। कोई दिक्कत है यहाँ तक?
तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट है उसको क्या बोलते हैं हम लोग? अल्केन। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? अल्केन। कार्बन कार्बन अगर डबल बॉन्ड या carbon carbon triple bond present है उसको क्या बोलते हैं हम लोग? अगर carbon carbon double bond present होगा तो नाम क्या हो जाएगा? अल्कीन। और carbon carbon triple bond present होगा तो क्या हो जाएगा इसका नाम? अल्काइन। इसका जो जनरल फॉर्मूला होता है क्या होता है? C N H two N, आप लोग पढ़े होंगे टेंथ क्लास में। एंड इसमें क्या होगा? C N H two N minus two. तो दिक्कत है यहाँ तक, C N H two N and C N H two N minus two. मैं यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल भी दे रहा हूँ इसका फॉर्मूला पे बेस्ड। देखिए ध्यान से, यहाँ पे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ अल्केन, ठीक। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे अल्केन, यहाँ पे इसका जनरल फॉर्मूला क्या होता है? C N H two N plus two, ठीक है ना, C N H two N plus two. मैं कुछ एग्जाम्पल दूंगा, इसके बारे में डिटेल हम लोग आगे NOMENCLATURE में पढ़ेंगे। तो कुछ एग्जाम्पल देख लीजिए यहाँ पे। जैसे मान लो यहाँ पे हम लोग n is equal to one रखें, एन वन रखेंगे तो यहाँ पे क्या बनेगा? C H four. N is equal to two रखे तो ना क्या बनेगा यहाँ formula? C two H six. मैं इसका नाम अभी नहीं बता रहा हूँ, नाम आगे बताऊंगा। N is equal to three होगा तो क्या हो जाएगा? C three H eight. N is equal to अगर फोर हुआ तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? C four H ten and so on आगे जाएगा, ठीक है ना। ये अल्केन हो गया। तो बात करते हैं अब अल्कीन में। अल्कीन क्या होता है इसका formula? C N H two N minus two, C N H two N minus two, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? एन is equal to यहाँ पे क्या रखेंगे हम लोग? टू रखेंगे। क्यों? देखिए ध्यान से, यहाँ पे आगे बताऊंगा मैं कि यहाँ पे वन रखेंगे तो हम यहाँ पे पढ़े भी जस्ट कि अल्कीन में क्या होता है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होता है, तो कम से कम हमें यहाँ पे दो कार्बन तो चाहिए। डबल बॉन्ड करना है, कार्बन एंड कार्बन के बीच में क्या होना चाहिए? डबल बॉन्ड होना चाहिए। यानी कम से कम हमें कितने कार्बन चाहिए यहाँ पे? दो कार्बन चाहिए। इसलिए हम यहाँ पे क्या रखेंगे? N is equal to two, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा फॉर्मूला? सी टू एच दो दूना चार माइनस दो तो कितना हो जाएगा? Sorry sorry sorry, C N C N H two N होगा इसका फॉर्मूला, अल्कीन है ना, C N H two N होगा। तो दो C two and H four. अगर यहाँ पे हम लेते हैं N is equal to three तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? सी थ्री एच तीन दूना छः six. N is equal to four लेते हैं तो क्या हो जाएगा? C four H eight. N is equal to अगर हम लेते हैं यहाँ पे क्या फाइव तो क्या हो जाएगा? सी फाइव एच टेन। तो ये अल्केन है, ये अल्कीन है, फिर आगे ये बढ़ेगा, ठीक है ना।
अब देखिए ध्यान से यहाँ पे तीसरा हम लोग बात कर रहे हैं अल्काइन। तीसरा हम लोग क्या बात कर रहे हैं? अल्काइन। क्या होता है formula? C N H two N minus two. N is equal to क्या रखें हम लोग यहाँ पे? टू, क्योंकि यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड करना है तो दो कार्बन चाहिए। जैसे हम लोग केमिकल बॉन्डिंग पढ़ते हैं तो यहाँ पे C two H two N is equal to three, C three क्या हो जाएगा? तीन दूना छः, छः माइनस दो कितना हो जाएगा? चार। N is equal to four लिए तो क्या हो जाएगा? सी फोर एच, चार दूना आठ, आठ में से दो जाएगा तो कितना हो जाएगा? छः। N is equal to five तो क्या हो जाएगा? सी फाइव, सी फाइव और यहाँ पे क्या पाँच दूना दस, दस माइनस दो कितना हो जाएगा? आठ। इस तरह से आगे बढ़ेगा, ठीक है ना। ये कुछ एग्जाम्पल है हाइड्रोकार्बन के बेस्ड ऑन फॉर्मूला कि हम लोग कैसे निकालते हैं, ठीक है। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होता है? हाइड्रोकार्बन और उसका डेरिवेटिव को क्या बोलते हैं हम लोग? ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, ठीक है ना। अब देखिए ध्यान से, हाइड्रोकार्बन क्या होता है? तो ऐसा कंपाउंड जिसमें सिर्फ और सिर्फ कार्बन एंड हाइड्रोजन हो, सिर्फ और सिर्फ क्या हो? कार्बन एंड हाइड्रोजन, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? हाइड्रोकार्बन, ठीक है ना। हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव क्या होता है? तो हाइड्रोकार्बन से बना हुआ जो कंपाउंड होगा उसको क्या बोलते हैं हम लोग? हाइड्रोकार्बन डेरिवेटिव। कोई दिक्कत है यहाँ तक? तो हाइड्रोकार्बन एंड उसका डेरिवेटिव दोनों को मिला के हम लोग क्या बोलते हैं? ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। कोई दिक्कत है यहाँ तक? फिर हम लोग नेक्स्ट क्या बात किए, हाइड्रोकार्बन के बारे में बात की है। तो हाइड्रोकार्बन कितने तरह के होते हैं? दो तरह के होते हैं। एक होता है सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, दूसरा क्या होता है? अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। तो सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन क्या होता है? जिस ऐसा हाइड्रोकार्बन जिसमें carbon carbon single bond present हो, तो क्या बोलते हैं हम लोग? सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। कोई दिक्कत है यहाँ तक? अनसेचुरेटेड क्या होता है? एक ऐसा हाइड्रोकार्बन जिसमें क्या हो, carbon carbon double bond and carbon carbon triple bond. कोई दिक्कत यहाँ तक? उसको क्या बोलते हैं हम लोग? अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। क्लियर है यहाँ तक? अगर यहाँ पे carbon carbon single bond present होगा तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग? Alkane. Carbon carbon double bond present होगा तो नाम क्या हो जाएगा? Alkene. Carbon carbon triple bond present होगा नाम क्या हो जाएगा? अल्काइन, ठीक है ना। अल्केन का जनरल फॉर्मूला क्या होता है? C N H two N plus two. Alkene का क्या होता है? C N H two N. Alkyne क्या होता है? C N H two N minus two, ठीक है ना। यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिया, और भी एग्जाम्पल आगे आएगा, इतना ही हाइड्रोकार्बन नहीं है, आगे भी है। तो ये छोटा सा एग्जाम्पल था, यहाँ तक क्लियर है। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। क्या? Representation, representation of organic compounds, representation of organic compound. अब देखिए ध्यान से यहाँ पे, जिसमें से फर्स्ट आता है यहाँ पे मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, ठीक है ना। पहला क्या है यहाँ पे? Molecular formula, the chemical formula that indicates, that indicates the, that indicates the kind of elements and number of atoms of each, number of atoms of each kind of elements, ठीक है ना। मैंने क्या बोला यहाँ पे कि the molecule, the chemical formula that indicates the kind of elements, मतलब किस प्रकार के एलिमेंट प्रेजेंट है और प्रत्येक काइंड के एलिमेंट्स के कितने एटम्स प्रेजेंट हैं, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? Is called molecular formula, ठीक है ना। क्लियर यहाँ तक? मतलब मैं यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ, मैं यहाँ पे ये बोल रहा हूँ कि कोई भी, अ, कोई भी कंपाउंड है, ठीक है ना, तो उस कंपाउंड का elements in a molecule of compound, ठीक है ना, is known as molecular formula. तो कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला हम लोग उसको बोलते हैं, मतलब एक ऐसा केमिकल फार्मूला जिसमें किस प्रकार का एलिमेंट प्रेजेंट है और जिस प्रकार का एलिमेंट प्रेजेंट है उस प्रकार के एलिमेंट के कितने एटम्स प्रेजेंट हैं, उस प्रकार के एलिमेंट्स के कितने एटम्स प्रेजेंट हैं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं यहाँ पे लेते हैं हम लोग क्या, सी एच फोर। हम लोग यहाँ पे क्या बोलेंगे, C H four is a molecular formula, जिसमें क्या है कि दो एलिमेंट्स है, जिसमें क्या है, दो एलिमेंट्स हैं, ठीक है ना। लेकिन अब उस एलिमेंट्स के कितने एटम्स प्रेजेंट हैं, मतलब यहाँ पे ये बता रहा है कि टू कितने तरह के एलिमेंट्स प्रेजेंट है, दो तरह के एलिमेंट्स प्रेजेंट है, लेकिन उस एलिमेंट से कितने एटम्स प्रेजेंट हैं। तो यहाँ पे कार्बन एलिमेंट के एक एटम प्रेजेंट है, हाइड्रोजन एलिमेंट के चार एटम प्रेजेंट है, उसे क्या बोलते हैं हम लोग, मॉलिक्यूलर फार्मूला, ठीक है ना। मान लो यहाँ पे लेते हैं हम लोग क्या, C two H six O, C two H six O, कोई दिक्कत है यहाँ तक? तो यहाँ पे क्या होगा, इस यहाँ पे कितने एलिमेंट प्रेजेंट है, तीन, कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, लेकिन उसके कितने एटम्स प्रेजेंट हैं, तो दो कार्बन के, छह हाइड्रोजन के और एक ऑक्सीजन के, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। कोई दिक्कत है यहाँ तक? C three H nine N, तो यहाँ पे कितने एलिमेंट्स प्रेजेंट है, तो तीन एलिमेंट्स प्रेजेंट है, कौन कौन, कार्बन, हाइड्रोजन एंड नाइट्रोजन। लेकिन प्रत्येक एलिमेंट्स के कितने एटम्स प्रेजेंट है, तो कार्बन एलिमेंट के तीन एटम, हाइड्रोजन एलिमेंट के नौ एटम, नाइट्रोजन एलिमेंट के एक एटम प्रेजेंट है। कोई दिक्कत यहाँ तक? ये भी, ये भी क्या कहलाएगा आपका, मॉलिक्यूलर फार्मूला। तो ये मतलब मॉलिक्यूलर फार्मूला कहने का मतलब क्या है, सिंपल फार्मूला, ठीक है। यहाँ नेक्स्ट में क्या है, सेकेंड आता है यहाँ पे स्ट्रक्चरल फार्मूला। स्ट्रक्चरल फार्मूला, ठीक है ना। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे पहला हम लोग क्या सीखे, मॉलिक्यूलर फार्मूला, दूसरा क्या सीखने जा रहे हैं हम लोग, स्ट्रक्चरल फार्मूला। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे स्ट्रक्चरल फार्मूला का मतलब क्या होता है, स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर बनाना कहने का मतलब क्या है कि जो हम लोग पढ़े मॉलिक्यूलर फार्मूला में कि इस एलिमेंट्स के इतने एटम प्रेजेंट है, इस एलिमेंट के इतने एटम्स प्रेजेंट है, इस एलिमेंट के इतने एटम्स प्रेजेंट है, ये तो प्रेजेंट हो गया, ठीक है ना। लेकिन ये जो आपका एटम्स है वो किस तरह से अरेंज होगा वो कौन बताएगा आपका, स्ट्रक्चरल फार्मूला। कहने का मतलब क्या है, एक chemical formula that indicates that, that जो इंडिकेट करता है, that indicates कि how the atoms, how the atoms and bonds are arranged in a molecule. मैं यहाँ पे क्या, मैं यहाँ, मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ इस चीज को, देखिए ध्यान से यहाँ पे, the chemical formula, the chemical formula that indicates How atoms and bonds, how atoms and bonds are arranged in a molecule. तो दिक्कत है यहाँ तक? कहने का मतलब क्या है कि कैसे एटम्स या बॉन्ड जो है, एटम्स एंड बॉन्ड कैसे उसका मॉलिक्यूल के अंदर अरेंज होता है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? स्ट्रक्चरल फॉर्मूला। कोई दिक्कत है यहाँ तक? अब देखिए ध्यान बताता हूं आगे। स्ट्रक्चर फार्मूला तीन तरह के होते हैं, कौन कौन? एक होता है कंप्लीट, या इसको बोलते हैं हम लोग एक्सपैंडेड स्ट्रक्चरल फॉर्मूला, कंप्लीट और एक्सपैंडेड स्ट्रक्चरल फॉर्मूला। कोई दिक्कत है यहां तक? क्लियर है यहां तक? सेकेंड आता है कंडेंस्ड स्ट्रक्चरल फॉर्मूला। क्या है सेकेंड? कंडेंस्ड स्ट्रक्चरल फॉर्मूला, ठीक है ना। और थर्ड है यहाँ पे बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चरल फॉर्मूला। क्या है यहाँ पे? Bond line structural formula. अब देखिए ध्यान से, यहाँ पे मैं इसको एक बार बता देता हूँ, फिर मैं यहाँ पे लिखवा दूंगा उस चीज़ को, फिर एग्जाम्पल भी दूंगा, फिर आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाऊंगा। देखिए ध्यान से, यहाँ पे कंप्लीट या इसको क्या बोलते हैं हम, एक्सपेंडेड स्ट्रक्चर फार्मूला। तो एक्सपेंड कर जाना मतलब कहना पूरा खुल जाना। तो कहने का मतलब क्या है कि इसमें हम लोग क्या करते हैं, कंप्लीट या एक्सपेंडेड स्ट्रक्चर फार्मूला में हम लोग क्या करते हैं, जितने भी एटम्स हैं, जितने भी बॉन्ड्स हैं, सबको हम लोग यहाँ पे हम लोग शो कर देते हैं। जितने भी बॉन्ड्स हैं, जितने भी एटम्स हैं, सबको हम लोग यहाँ पे शो कर देते हैं। उसको क्या बोलते हैं हम लोग? कंप्लीट या तो एक्सपेंडेड स्ट्रक्चरल फॉर्मूला। कोई दिक्कत है यहाँ तक? अब यहाँ पे क्या है, कंडेंस्ड स्ट्रक्चरल फॉर्मूला, ठीक है। तो कंडेंस्ड स्ट्रक्चरल फार्मूला में क्या करते हैं हम लोग, एटम्स तो शो करते हैं ही है, लेकिन यहाँ पे हम लोग बात करते हैं बॉन्ड के बारे में, ठीक है ना। तो इसमें ध्यान रखना है कि कार्बन एंड एच के बीच का जो बॉन्ड होगा ना, कार्बन एंड एच के बीच का जो बॉन्ड होगा उसको हम लोग यहाँ पे शो नहीं करेंगे। क्लियर है? और भी जितने भी बॉन्ड्स हैं उसको शो कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, ये डिपेंड कर रहा है आपके ऊपर।
कोई दिक्कत है यहाँ तक? लेकिन हाँ, इसमें हम लोग कभी भी कार्बन और एच के बॉन्ड को बिल्कुल ही शो नहीं करते हैं, ये ध्यान रखना है एकदम। इसमें हम लोग कार्बन एच के बॉन्ड को शो नहीं करते हैं, अदर बॉन्ड्स को हम लोग यहाँ पे शो कर सकते हैं। कोई दिक्कत है यहाँ तक? बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर फॉर्मूला में क्या होता है, सुनिएगा ध्यान से। बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर फॉर्मूला में हम लोग क्या करते हैं कि कार्बन एंड एच एटम्स को शो नहीं करते हैं। मैंने क्या बोला? कार्बन एंड एच एटम्स को शो नहीं करते हैं, दूसरे एटम्स को हम लोग शो वहां पे कर सकते हैं, ठीक है ना। और तीसरी बात, कार्बन कार्बन के बीच का जो बॉन्ड होता है ना, उसको हम लोग जिगजैग मैनर में ड्रॉ करते हैं। मैंने क्या बोला, फिर सुनिए ध्यान से। बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर फॉर्मूला, इसमें क्या होगा कि हम लोग यहाँ पे कार्बन एंड एच एटम को बिल्कुल ही शो नहीं करेंगे, दूसरे एटम्स को शो कर सकते हैं। और तीसरी बात, कार्बन एंड कार्बन के बीच का जो बॉन्ड होगा उसको हम लोग जिगजैग मैनर में ड्रॉ करेंगे। बताता हूं कैसे, क्लियर यहाँ तक? मैं फिर मैं सबको लिखवा देता हूँ डेफिनेशन के साथ में, कहाँ पे क्या करते हैं नहीं करते हैं। देखिए ध्यान से, यहाँ पे हम लोग फर्स्ट पढ़ने जा रहे हैं क्या, कंप्लीट या एक्सपेंडेड स्ट्रक्चरल फॉर्मूला, ठीक है ना। इसमें हम लोग क्या करते हैं, all atoms are shown, all bonds are also shown. For example, example लेते हैं हम लोग यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिए थे हम लोग, सी एच फोर लिए थे ना, सी एच फोर। एक बात मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोग जानते भी होंगे कि जो कार्बन है ना वो कितने बॉन्ड का फॉर्मेशन कर सकता है, तो चार बॉन्ड का फॉर्मेशन कर सकता है। कितने बॉन्ड का? चार बॉन्ड का। ये सब कहाँ पे पढ़ते हैं हम लोग, केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ते हैं। नाइट्रोजन कितने बॉन्ड का फॉर्मेशन कर सकता है? तीन बॉन्ड का। तो ध्यान रखना है। ऑक्सीजन कितने बॉन्ड का फॉर्मेशन कर सकता है? टू बॉन्ड का।
ठीक है ना, इतना हमें ध्यान रखना है। और एक्स क्या होता है? हैलोजन। एक्स क्या होता है? हैलोजन, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, सब टेंथ क्लास में आता है। ये कितना बॉन्ड बना सकता है? एक बॉन्ड। इन जनरल में बात कर रहा हूं, ऐसे तो हैलोजन में क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन सब सात, पाँच, चार सब बॉन्ड बना सकता है, ठीक है ना। लेकिन मैं यहाँ पे इन जनरल बात कर रहा हूँ कि ये एक्स जो है वो कितना बॉन्ड बनाएगा अभी के लिए अपने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर, एक बॉन्ड बनाता है। इन जनरल मैं बात कर रहा हूँ, इन जनरल वो कितना बॉन्ड बना सकता है? एक बॉन्ड बना सकता है, ठीक है ना। और इसमें तो और खास बात ये कि फ्लोरीन सिर्फ और सिर्फ एक ही बॉन्ड बनाता है, only one bond. Chlorine, bromine, iodine one bond भी बना सकता है, तीन बॉन्ड भी बना सकता है, पांच भी बना सकता है, सात भी बना सकता है, ठीक है ना। क्लियर यहाँ तक? तो वो सब इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का चीज़ है, तो हम लोग यहाँ पे उतना डिटेल अभी नहीं पढ़ेंगे इसके बारे में। अभी हम लोग सिर्फ ये ध्यान रखना है कि जो एक्स है हैलोजन, जिसमें फ्लोरीन तो सिर्फ एक ही बॉन्ड बना सकता है, बाद बाकी जो है क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ये सब एक से ज़्यादा बॉन्ड बनाते हैं। लेकिन हमें अभी यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक बॉन्ड का ही बात करना है और किसी बॉन्ड का बात नहीं करना है। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिखा सी एच फोर, तो यहाँ पे क्या बोला कि सारे एटम्स को शो कीजिए। तो सारे एटम्स को शो करेंगे तो कार्बन चार बॉन्ड बनाता है, तो कार्बन के चार तरफ चार एच डाल दो, और सारे एटम्स सारे बॉन्ड को भी शो करना है तो कार्बन एच के बीच का बॉन्ड शो कर दो। इसको क्या बोलते हैं हम लोग? एक्सपेंडेड स्ट्रक्चरल फार्मूला या कंप्लीट स्ट्रक्चरल फार्मूला। मतलब यहाँ पे हम लोग ना तो बॉन्ड को छुपाए हैं और ना ही एटम्स को छुपाए हैं, ना यहाँ पे हम लोग बॉन्ड को छुपाए हैं और ना ही एटम्स को छुपाए हैं। सारे बॉन्ड सारे एटम्स को हम लोग यहाँ पे शो कर दिए हैं। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए ध्यान से, यहाँ पे मान लेते हैं हम लोग यहाँ पे लेते हैं सी टू एच सिक्स। तो सी टू एच सिक्स अभी जस्ट देखे थे, C two H six alkane है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कितने कार्बन है? तो दो कार्बन है, ठीक है ना। तो हमें क्या करना है, कार्बन और कार्बन के बीच में एक बॉन्ड बना लेना है। कार्बन और कार्बन के बीच में क्या करना है, एक बॉन्ड बना लेना है। कोई दिक्कत है यहाँ तक? अब यहाँ पे कितने एच बचे हुए हैं? छह। तो एक कार्बन के पास में चार बॉन्ड बना, एक कार्बन कितना बॉन्ड बना सकता है? चार। तो एक तो बना चुका है, तो यहाँ पे कितना बचा? तीन। यहाँ पे तीन एच डाल दीजिए। This is the expanded structural formula, this is the expanded structure formula. कोई दिक्कत है यहाँ तक? क्लियर है? और भी दिखाता हूँ। जैसे मान लेते हैं हम लोग यहाँ पे सी थ्री एच एट लिए हैं। हमें पता ये अल्केन है, पता रहना चाहिए चीज कि ये अल्केन है, सी थ्री एच एट। तो क्या करना है हमें यहाँ पे, तीन कार्बन है तो तीन कार्बन को क्या करना है, तीन मतलब यहाँ पे कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड बना लेना है, क्योंकि हम जानते हैं अल्केन है तो अल्केन में क्या होगा, carbon carbon single bond present होता है, तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड बना लिए, तो दिक्कत है यहाँ तक। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, एट एच है, एच कितने, आठ, तो हम जानते हैं कि एक कार्बन चार बॉन्ड, तो एक तो बना चुका है, तब यहाँ पे कितना बचा, तीन, तो तीनों बॉन्ड, बॉन्ड को दिखा दो यहाँ पे, तीन एच को दिखा दो यहाँ पे बॉन्ड के साथ में, यहाँ भी दोनों एच को दिखा दो बॉन्ड के साथ में, क्योंकि यहाँ पे कार्बन पहले से दो बना चुका है तो बचा कितना, दो ही ना। फिर यहाँ पे एच एच एच, कोई दिक्कत है यहाँ तक? सर कुछ एग्जाम्पल ले लीजिए अल्कीन का, बिल्कुल ले लेते हैं। देखिए ध्यान से यहाँ पे अल्कीन का एग्जाम्पल मान लेते हैं, हम लोग यहाँ पे लेते हैं क्या, C two H four, C two H four. तो ये पता होना चाहिए कि ये अल्कीन का फॉर्मूला है, ठीक है ना। तो ये कार्बन दो कार्बन है, तो हम जानते हैं कि कार्बन कार्बन के बीच में क्या होता है, डबल बॉन्ड। यहाँ पे क्या किए, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, तो दिक्कत यहाँ तक कितने एच है, चार। एक कार्बन कितना बॉन्ड बना सकता है, चार, ठीक है ना। दो बना चुका है इस कार्बन के साथ में, दो लाइन जो कि मतलब दो बॉन्ड बना चुका है। अब कितना दिखाना है, तो दो, तो दो एच दिखा दीजिए बॉन्ड के साथ में। यहाँ भी कोई दिक्कत है यहाँ तक?